प्रिय हमसफर वालों, जैसे कि हम इस महामारी के चौथे महीने में प्रवेश कर गए हैं और बहुत से राज्यों में लॉकडाउन अभी भी चल रहा है, मैं आप सभी को विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि एक परिवार के तौर पर हम इससे भी उबर जाएंगे। हम साथ जुड़े हुए हैं, बहुत से अच्छे समय में हम साथ बने रहे हैं और अब ये हमारे परिवार के लिए एक परीक्षा है जिसमें हम सभी को साथ बने रहना है। ये बस एक परिस्थिति है जिसमें हमारी परीक्षा है। आइए इसमें हम एक साथ बने रहें। लॉकडाउन के तीन महीने बहुत से परिवारों के लिए बहुत बहुत मुश्किल थे। हम आपस में बहुत से आइडिया शेयर कर रहे थे, बहुत सी एक्टिविटीज़ में बच्चों को व्यस्त रखे हुए थे। हम उम्मीद करते हैं कि हम लगातार ऐसा करते रहें ताकि सभी परिवारों के लिए आसानी हो, ताकि बच्चे आराम से रहें और पेरेंट्स भी खाली ना रहें। हम लोगों को ऑनलाइन क्लासेस से भी जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं ताकि बच्चों को स्कूल जैसा ही फ़ायदा हो। हम अलग अलग विषय पर बहुत से विशेषज्ञों को लेकर आए हैं जिन्होंने आपको बहुत सी जानकारियां दी हर आयु सीमा की विभिन्न स्थितियों से निपटने के लिए। अगर हम किसी भी तरह से आपकी सहायता कर सकते हैं तो कृपया हमें फ़ोन करें। हमने ऐसे परिवारों तक पहुंचने की भी कोशिश की थी जिन्हें मूलभूत सुविधाओं और महीने भर के राशन के लिए भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हमें लगता है कि हमें उन परिवारों तक पहुंचना चाहिए जिन्हें हो सकता है हमारे सहयोग की आवश्यकता है। और अगर आपको है तो कृपया हमसे संपर्क करने में संकोच न करें। हम आपको हेल्पलाइन नंबर्स दे रहे हैं आपके राज्य का, हर राज्य का, ताकि हम एक परिवार के तौर पर 24 घंटे सातों दिन उपलब्ध रहें। आइए हम अपनी आशाओं को ऊंचा रखें और एक दूसरे की सहायता के लिए तैयार रहें। घर के अंदर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाइए, कृपया खुश बने रहिए। हम सभी को हार नहीं माननी है, हम सभी को हार नहीं माननी है। नमस्कार।